हम लोग लास्ट वीडियो में पढ़े थे इनपुट फंक्शन और रॉ इनपुट फंक्शन के बारे में, ठीक है। तो इनपुट फंक्शन बेसिकली क्या होता है, नंबर्स को मतलब नंबर इनपुट के लिए होता है। रॉ इनपुट फंक्शन हम लोग क्या करते हैं, वो भी एज ए स्ट्रिंग ट्रीट करता है, मतलब है ना। तो उसको कन्वर्ट करने के लिए इंटीजर या फ्लोट लगाते थे, ठीक। ये हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था। इंटीजर मतलब क्या होगा आपका होल नंबर्स के लिए, जैसे एज है, एज शुड बी इंटीजर। जैसे दो का जने का एज को ऐड करना है, जैसे suppose my age is eight years old and you are nine year old, है ना। मैं आपको क्या करूँगी, आप दोनों के एज को प्लस करना चाहती हूँ, तो क्या आना चाहिए, eight plus nine is equal to seventeen आना चाहिए, ऐसा टाइप का। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको एक्सप्लिसिट कन्वर्जन करना पड़ेगा। तो this is what explicit conversion, मतलब मैं क्या करी, रॉ इनपुट में जो भी नंबर आया उसको इंटीजर में कन्वर्ट करी, यहाँ पे जो भी नंबर आया उसको मैं फ्लोट में कन्वर्ट करी। So this is the input function, है ना, that we have studied in the last video और we can say previous video में। अब देखिए ये जो क्विक क्विज है ये आपको खुद को करना है बेटा। अभी मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ कंट्रोल स्टेटमेंट के बारे में, ठीक है। कंट्रोल स्टेटमेंट बेसिकली होता क्या है, there are the three ways in which the program can be executed. तीन तरीके से आपका प्रोग्राम क्या होता है, एग्जीक्यूट हो सकता है। The first one is sequential, second है सिलेक्शन और थर्ड आपका लूप के मैनर में या इटरेटिव मैनर में, ठीक है। अब ये तीनों होती क्या चीज़ें हैं, एग्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम समझ में आ रहा है ना। तो सबसे पहले सिक्वेंशियल का मतलब होता है एक के बाद एक, जैसे पहला लाइन एग्जीक्यूट हुआ, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, जो भी चीज़ें आप लिखे रहोगे, ठीक। तो that kind of execution is what sequential execution, है ना। यहाँ पे लिखा भी है, the instruction are executed one after another in order they are written. जैसे लिखा रहता है उसी फॉर्म में जब एग्जीक्यूट होता है तो उसको सिक्वेंशियली बोलते हैं। सिक्वेंस मतलब लाइन से। Selection is what, in this form of the control statement depending upon a condition, है ना। इसमें क्या करते हैं, हम कुछ कंडीशन स्पेसिफाई कर देते हैं तो वो जो एग्जीक्यूशन है वो क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, ठीक। अब जैसे मैं क्या करूँगी, कंडीशन स्पेसिफाई करी, कंडीशन सही हुआ, ट्रू हुआ, इवेल्युएट करता है ट्रू, तब क्या होता है, the certain step are executed and if condition evaluates to false a different set of statements are executed. हम क्या करेंगे, नॉर्मल जो एग्जीक्यूशन होता है लाइन से जो एग्जीक्यूट हो रहा था सिक्वेंशियली हो, उसको हम चेंज करते हैं और कंडीशन अप्लाई करते हैं। भाई अगर कंडीशन ट्रू है तो ये वाला स्टेटमेंट मतलब प्रिंट करो, फॉल्स है तो किसी दूसरे स्टेटमेंट को प्रिंट करो, ऐसा टाइप का। तो उस टाइप के एग्जीक्यूशन को बोलते हैं हम सिलेक्शन। मतलब सिलेक्शन मतलब हम दो में से किसी एक को चूज़ करते हैं, ट्रू है तो ये वाला, फॉल्स है तो ये वाला, है ना। इसको आप क्लियरली और समझोगे जब हम आगे की बात करेंगे। इसी में आता है तीन टाइप का सिलेक्शन होता है, if, if else, nested if.
Okay, the first one is if statement. If statement में क्या होता है? This is the simple if statement. It test a condition, if it is true perform the steps, otherwise it doesn't nothing. अगर कंडीशन ट्रू है तो परफॉर्म करेगा, नहीं तो कुछ नहीं करेगा। लेट्स सी ये कैसे वर्क करता है, अभी आपको समझ आएगा। सिंटेक्स क्या है? इफ लिखेंगे, इफ एक कीवर्ड है, उसके बाद कंडीशन लिखेंगे, फिर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा। जैसे देखिए x इक्वल टू टेन, मैंने नंबर दे दिया है एक्स इक्वल टू टेन। अब यहाँ पे आया इफ, चेक करेंगे ये क्या है, कंडीशन है। Ten is greater than zero, क्या टेन ज़ीरो से बड़ा है? यस। कंडीशन क्या हो रहा है? ट्रू, तो प्रिंट हो जाएगा ये वाला स्टेटमेंट भाई कि एक्स क्या है, एक पॉजिटिव नंबर है। आ रही बात समझ में? लेकिन जैसे यहाँ पे मैं कर देती एक्स इक्वल टू ज़ीरो, अब यहाँ पे आता if zero is greater than zero, condition true होता क्या? नहीं, उस टाइम क्या होता है, कंडीशन फॉल्स होता। तो क्या ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होता? नहीं होता, सिंपल सी बात है। आ रही बात समझ में? तो क्या होता है जब सिंपल इफ़ की बात करते हैं तो एक इफ़ नाम का कीवर्ड यूज़ होता है। कीवर्ड क्या होता है मैं बता चुकी थी, एक बार फिर से बता देती हूँ। कीवर्ड ऐसे वर्ड्स होते हैं जिसका मीनिंग कंप्यूटर की डिक्शनरी में सेव होता है, ठीक है। अगर इफ़ उसके बाद जो भी कंडीशन लिखे हैं, अगर ये कंडीशन ट्रू है तो उसके बाद का जो स्टेटमेंट है वो प्रिंट होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। ये कौन सा स्टेटमेंट की बात हो रही है? सिंपल इफ स्टेटमेंट की बात हो रही है। समझ में आ रही है बात? ना इसी में एक और एग्जांपल दिया है, जैसे ए वन वन थ्री है, बी इतना है, अगर ए बी से बड़ा होगा, if A is greater than B, तो चेक करिए ए की वैल्यू क्या है वन वन थ्री, बी की वैल्यू क्या है fifty six, yes one hundred thirteen is greater than fifty six, तब ये क्या होगा, प्रिंट होगा। लेकिन अगर मैं ए और बी की वैल्यू को चेंज कर दूँ, मान लो कि ए की वैल्यू रख दूँ टेन, बी की रख दूँ फिफ्टीन, तो क्या ये प्रिंट चेक करेगा, A is greater than fifteen, A की वैल्यू है टेन, बी की वैल्यू है फिफ्टीन, क्या ए बड़ा है बी से? No, the condition is false, it means this statement will not execute. आ रही बात समझ में? So this is the first control statement जिसको बोलते हैं इफ स्टेटमेंट. ये कब एग्जीक्यूट होता है, इसके बाद का स्टेटमेंट जब ये क्या हो, कंडीशन ट्रू हो तब। Now let's see, you can type the program in the IDE, है ना, पाइथन के जो भी प्लेटफॉर्म है उसमें हम टाइप करेंगे। फाइल में जाएंगे, न्यू ऑप्शन को क्लिक करेंगे, देन सेव करेंगे and run by pressing the F five key. F five का जो आपकी कीबोर्ड में उसको रन करने के बाद क्या होगा ना, रन मॉड्यूल या रन मॉड्यूल में हम क्या कर सकते हैं, उसके आउटपुट को देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे कोडिंग लिखी, यहाँ पे आउटपुट आ गया A is greater than B, जो आप लिखे रहोगे वही आएगा, ठीक है। A is greater than B क्यों आया, क्योंकि मैंने इसको डबल कोटेशन में एज इट इज़ ही लिखा है।
आ रही बात समझ में? मैं इसका प्रैक्टिकल वीडियो आपको बाद में शेयर कर ही दूँगी, है ना, डोंट वरी। एट्थ और सेवेंथ और ये सभी के लिए मैं जनरली कॉमन वीडियो बनाती हूँ, है ना, कॉमन प्रैक्टिकल वीडियो बेसिकली। तो मैं प्रैक्टिकल वीडियो को डायरेक्ट आपको शेयर करूँगी, है ना। अभी आप थियरी समझ लीजिए, क्योंकि थियरी समझना भी इंपॉर्टेंट है। Now if else, if else की बात क्या हो रही है, देखो बेटा यहाँ पे सिर्फ कंडीशन जब फॉल्स होता था तो कुछ और एग्जीक्यूट नहीं होता था। अभी if else में क्या होगा, आपको दो कंडीशन मिलेंगे, भाई ट्रू है तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करो और फॉल्स है या गलत है तो एल्स वाला पार्ट को एग्जीक्यूट करो, है ना। इसमें हमको ऑप्शन मिल जाता है कि ये वाला है तो ट्रू है तो ये करो, फॉल्स हो तो ये वाला करो करके, ठीक। तो this is similar to the if statement. In this case when the condition is test to false the statement after the else are executed. बस थोड़ा सा मॉडिफाई करे हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन एक चॉइस प्रोवाइड कर दी है, ट्रू है तो ये वाला, अदरवाइज एल्स है तो ये, मतलब फॉल्स है तो ये वाला। और इसमें ऐसा कुछ नहीं था, ट्रू है तो एग्जीक्यूट करना है, फॉल्स है तो कुछ मतलब कोई कंडीशन नहीं दिया गया था। सो इट्स वेरी सिंपल। देखिए ट्रू है तो this A is greater than B, और फॉल्स हुआ, जैसे यहीं पे देखो थर्टीन और फिफ्टी सिक्स, ये तो फॉल्स हो गया, तो ये वाला प्रिंट होगा क्या नहीं, ये एल्स पार्ट में आएगा और देखेगा कि बी बड़ा है ए से, तो क्या प्रिंट होगा, B is greater than A. ठीक, आ रही बात समझ में। ए की वैल्यू थर्टीन है, बी की वैल्यू फिफ्टी सिक्स है, thirteen is greater than fifty six, no, तो ये एग्जीक्यूट होगा क्या, नो। कौन से पार्ट में आ जाएगा, एल्स पार्ट में, तो क्या प्रिंट होगा, B is greater than A, क्योंकि फिफ्टी सिक्स बड़ा है थर्टीन से। समझ में आ रही है बात, ध्यान से देखिएगा आप, है ना, बहुत सिंपल है। और अगर मान लो कि यहाँ पे वन थर्टी कर देती तो क्या होता है, ये वाला प्रिंट होता क्या, नहीं, ये सिर्फ पहला वाला प्रिंट होता, क्योंकि वन थर्टी बड़ा है फिफ्टी सिक्स से, तो पहला वाला ट्रू हो जाता। इस वाले पार्ट में कब आएगा, जब इफ कंडीशन क्या होगा, फॉल्स होगा तब, है ना। आ रही बात समझ में। तो this is the if else statement. अब इफ एल्स में बहुत सारे अगर ऑप्शन दोगे आप एल्स का, तो उसको if else, if else if बोलते हैं। जब एक से ज़्यादा कंडीशन, मतलब ज़्यादा ऑप्शन प्रोवाइड करो, वैरायटी रहे, है ना। खाने के जैसे एक आइटम खाने को मिला तो इफ़, एक, एक के बाद अगर भाई ये खा लो, जैसे गुलाब जामुन खा लो, गुलाब जामुन पसंद नहीं है तो जलेबी खा लो, मीठे में दो ऑफर किया, तो ये आपका इफ एल्स समझ जाओ। अब आपको तीन चार दिया है, गुलाब जामुन खाओ, अच्छा गुलाब जामुन नहीं खाना, कोई बात नहीं, जलेबी खाओगे, नहीं नहीं ये भी नहीं खाना है, अच्छा तो ये खाओगे, मीठा में खीर खाओगे, ऐसा। मतलब जब आपको एक से ज़्यादा ऑप्शन मिले या एक से ज़्यादा चॉइस प्रोवाइड करे तो उसको बोलते हैं इफ़ एल इफ़ स्टेटमेंट.
जहाँ पे ये ये कंडीशन नहीं तो ये कंडीशन, ये कंडीशन नहीं तो ये कंडीशन, ऐसा कुछ रहता है, ठीक है। So let's see, this is the syntax of the if elif statement. सबसे पहला इफ़ रहेगा, कोई एक कंडीशन रहेगा, अगर ये कंडीशन फॉल्स होता है तो सेकंड कंडीशन में आएंगे, सेकंड कंडीशन अगर फॉल्स होता है तो थर्ड कंडीशन में आएंगे। अगर पहला कंडीशन ही सही हो गया तो इधर आने का ज़रूरत नहीं है, ये स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगा, बाकी दो प्रिंट नहीं होंगे। अच्छा, one more important thing, if का स्टेटमेंट और एल्स का स्टेटमेंट एक साथ एग्जीक्यूट नहीं हो सकता। बोलो क्यों? क्यों? क्योंकि ये कंडीशन या तो एक या तो सही होगा या तो गलत होगा, दोनों तो नहीं हो सकता ना। इसलिए अगर ट्रू होगा तो ये वाला और अगर फॉल्स होगा तो ये वाला, है ना। We can not print the both statement at the same time, है ना। किसी एक कंडीशन के लिए हम दोनों स्टेटमेंट को प्रिंट नहीं कर सकते हैं। It's not possible, it's never occur actually. Okay class, so this is the similar to the if else statement, but the two or more condition is specified here, है ना। यहाँ दो या दो से ज़्यादा कंडीशन स्पेसिफाइड होते हैं। सबसे पहले देखेंगे जैसे कि x equal to minus ten लिया है, क्या माइनस टेन ज़ीरो से बड़ा है? The answer is no. Condition क्या हो गया? फॉल्स। अब यहाँ पे आएंगे, क्या माइनस टेन ज़ीरो से छोटा है? यस, तो ये कंडीशन क्या हो गया? ये ट्रू हो गया, तो ये वाला प्रिंट हुआ, सीधी सी बात, ठीक। तो ये इफ़ एलिफ करके क्या है, ऑप्शन है। आ रही बात समझ में? So it's quite simple, I hope you guys are understand properly. So वैसे ही हमारा बाकी जो है, ये देखिए इसमें प्रोग्राम सेवन, इसको आप समझने की कोशिश करेगा। इट्स वेरी सिंपल, आपको पॉजिटिव और नेगेटिव है कि ज़ीरो है वो आपको चेक करना है। If the number is greater than zero it means the number is positive, yes. If the number is greater than less than zero it means the number is negative. और अगर ना बड़ा हो ना छोटा हो तो क्या होगा, obviously that number should be zero. क्या होना चाहिए? ज़ीरो होना चाहिए। Okay, so this is very simple guys. अब हम पढ़ेंगे क्लास लूप के बारे में, जो कि नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक। आपको समझ में आया? नहीं समझ आया तो एक बार पढ़िए, समझिए, and then you can ask me. Okay, okay.